हेलो दोस्तो स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे यूटूब चैनल हेल्थ गरेलो उपचार में दोस्तो ट्राइफूट सहत के लिए बहुती फाइदे मन होते हैं और इनी ट्राइफूट के बीच एक ऐसी चीज भी है जो सरीर को डवल पावर और दुगनी तेजी से फाइदा पहुँचाती है जिसका नाम है अखरोट दोस्तो अखरोट सहित के लिए कुनों का खजाना माना जाता है क्योंकि अखरोट में मौझूद विटामिन्स, मिनरल, मैगनीसियम, कैलसियम, आईरन, फासफोरस, कोपर, सेलिनियम और बरपूर प्रोटीन हर बीमारियों से निजात दिलाने में मदद करते हैं और सरीर को हेल्दी बनाई रखते हैं इसलिए आज इस वीडियो में मैं आपको अखरोट खाने के कुछ ऐसे फाइदे बताऊंगा जिनको जानकर आप आज से ही अखरोट को खाना शुरू कर देंगे और अपने सरीर को अच्छी सहथ दे पाएंगे और साथी अखरोट खाने का सही तरीका भी मैं आपको इस वीडियो के एंड में बताऊंगा इसलिए आप इस वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखे और पसंद आई तो लाइक कर देजिए लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल हेल्थ गरेलू उपचार को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और पास में जो गंटिका बटने उसको भी दबा दीजिए दोस्तो अच्छी सहित बनाने और अख्रोट खाने का पहला फाइदा है दिमाग को सवस्त रखना अख्रोट में बहुत अधिक मातरा में ओमेगा 3 fatty acid पाया जाता है जो दिमाग की activity को बढ़ाने में मदद करता है और इसलिए अख्रोट को बहुत अच्छा brain food भी माना जाता है अख्रोट में ओमेगा 3 fatty acid होने के अलावा इसमें iodine भी पाया जाता है जो दिमाग को सवस्त बनाई रखता है दोस्तो वैसे तो अख्रोट खाना सभी के लिए अच्छा और सहितमन होता है लेकिन जिनको diabetes की problem है उनके लिए तो अख्रोट किसी आयरुविधी कोष्दी से कम नहीं है और इसलिए diabetes वाले मरीजों को खास दोर पर रोजाना अख्रोट का सेवन करना चाहिए क्यूंकि अख अख्रोट में प्रोटीन फाइबर होता है जिसकी वज़े से आपका एक्स्ट्रा बढ़ता वजन कम होता रहता है और साथ ही diabetes कंट्रोल में रहता है नमबर तीन हड्यों का मजबूत रखता है अख्रोट दोस्तो अख्रोट में मौजूद ओमेगा-3 fatty acid हड्यों के लिए फा मैगनीसियम और मैगनीज हड्यों का सवस्त रखने में मदद करते हैं नमबर चार दिल का सवस्त रहना दोस्तो अख्रोट में पाई जाने वाले ओमेगा-3 fatty acid में अलफा-Linolic acid नामा का एक जरूरी फेट होता है जो दिल में होने वाली हर बिमारी से बचाव करता है और साथ अख्रोट में अंटियोक्सिडेंट की बरपूर मादरा पाई जाती है जो दिल से जुड़ी हर बिमारी और कैंसर के खत्रे को कम करता है और साथ ही दिल को सवस्त बनाई रखता है तो दोस्तों ये थे वे चार भैस्तिन उपाई जिनका लाब आप रोजाना अख्रोट खाक कर पा सकते हैं और अब जान लेते हैं अख्रोट खाने का सही तरीका और इसको किस टाइम और कैसे खाना चाहिए दोस्तों इसके लिए आप रात बर एक मुठी बर अख्रोट की गिरी पानी में बिगोकर रखे और फिर सुबा उठकर इसे साफ पानी से दोले और फिर खाली अगर यह अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज्यादा ज्यादा सेर करें और साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोले धन्यवाद